Maharashtra में एनसीपी नेता अजीत पवार को लेकर शुरू हुई सियासत हर बढ़ते दिन के साथ तेज होती जा रही है। अब एनसीपी कार्यकर्ताओं की घाटकोपर में हो रही बैठक को लेकर चर्चाएं तेज हैं। दरअसल एनसीपी की इस बैठक में पार्टी के कार्यकर्ताओं और पदाधिकारियों को बुलाया गया है। प्रदेश अध्यक्ष जयंत पाटिल की अध्यक्षता में हो रही इस बैठक को एनसीपी प्रमुख शरद पवार भी संबोधित करेंगे, लेकिन इस कार्यक्रम में शामिल होने वाले नेताओं की लिस्ट में अजीत पवार का नाम शामिल नहीं किया गया है। हालांकि एनसीपी की तरफ से बताया गया है कि अजीत पवार का पिपरी चिंचवड़ में एक पूर्व नियोजित कार्यक्रम है, इसलिए अजीत पवार बैठक में नहीं रहेंगे। वहीं अजीत पवार ने कहा है कि कोई गलतफहमी न पालें कि मुंबई में हो रहे एनसीपी के अधिवेशन से मुझे साइडलाइन कर दिया गया, मेरे प्रोग्राम लॉन्ग बैंक शेड्यूल थे। एनसीपी प्रवक्ता महेश भारत ने इसे लेकर स्पष्टीकरण भी दिया है।
आज मुंबई विभागीय राष्ट्रवादी काँग्रेस पक्षाचं शिबिर घाटकोपर या ठिकाणी होणार आहे. या शिबिराला पक्षाचे सर्वेसर्वा सन्माननीय शरदचंद्र पवार साहेब, त्याचप्रमाणे प्रदेश अध्यक्ष सन्माननीय जयंत पाटील साहेब व इतर मान्यवर देखील उपस्थित राहणार आहेत. परंतु ह्या शिबिराला राज्याचे विरोधी पक्ष नेते सन्माननीय श्री अजितदादा पवार उपस्थित राहू शकत नाही, कारण पुण्याच्या एका मोठ्या वृत्तसंस्थेच्याकडे त्यांचा एक कार्यक्रम ह्या आधीच ठरलेला आहे. अजितदादा नाराज आहेत आणि त्याच्यामुळे ह्या कार्यक्रमाला येत नाहीत अशा पद्धतीच्या बातम्या काही वृत्तसंस्थांनी चालवल्या. ह्या बातम्या पूर्णपणे चुकीच्या आहेत, निराधार आहेत आणि दिशाभूल करणाऱ्या आहेत. अजितदादांच्या संदर्भामध्ये सातत्याने ज्या बातम्या पेरल्या जात आहेत त्या पूर्णपणे आधारहीन आहेत. अजितदादा यांचा पाठिंबा आजच्या मेळाव्याला आहे. राष्ट्रवादी काँग्रेस पक्षाच्या सर्व कार्यकर्त्यांच्या अडीअडचणीमध्ये त्यांच्या मागे ठामपणे सातत्याने उभे राहण्याची भूमिका ही सन्माननीय विरोधी पक्षनेते अजितदादा पवारांची आहे. त्याच्यामुळे कार्यकर्त्यांनी कुठल्याच अफवांवर विश्वास ठेवू नये. अजितदादांचा पूर्ण पाठिंबा आजच्या मेळाव्याला आहे. पूर्वनियोजित कार्यक्रम असल्यामुळे ते आजच्या कार्यक्रमाला येऊ शकत नाही, परंतु भविष्यात कधीतरी पुनश्च एकदा मुंबई विभागीय राष्ट्रवादीच्या मेळाव्याला ते येतील.
आगामी बीएमसी चुनाव के मद्देनजर आज मुंबई में राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी की तरफ से एक दिवसीय कार्यकर्ता प्रशिक्षण शिविर का आयोजन किया गया है। देखिए, तैयारी पूरी हो चुकी है। प्रदेश अध्यक्ष जयंत पाटिल इसका उद्घाटन करने वाले हैं। सुप्रिया सुले मार्गदर्शन करेंगी। जयंत पाटिल यहाँ पर मौजूद रहेंगे। छगन भुजबल, जितेंद्र आव्हाड, ये सभी लोग यहाँ पर मौजूद रहेंगे। यहाँ पर पीछे में कार्यकर्ताओं की तैयारी यहाँ पर आपको दिखाना चाहता हूँ और यहाँ पर जो भीड़ है वो जुटनी शुरू हो चुकी है और कार्यकर्ता बड़ी तादाद में यहाँ पर पहुंचे हैं। ये वही प्रोग्राम है। इस प्रोग्राम की पत्रिका से एक नाम गायब हो चुका था, वो था अजीत पवार का, पार्टी के कद्दावर नेता। सवाल ये उठ रहा है कि अजीत पवार पार्टी के अंदर रहेंगे या नहीं रहेंगे, इसको लेकर भी यहाँ पर लगातार चर्चाओं का बाजार गर्म था। लेकिन अजीत पवार ने यहाँ पर बता दिया है कि वो पार्टी के अंदर रहने वाले हैं। लेकिन अभी भी असमंजस की स्थिति पार्टी में बरकरार यहाँ पर दिख रही है। बताया जाता है कि पार्टी में ये वर्चस्व की लड़ाई देखने को मिल रही है सुप्रिया सुले और अजीत पवार के बीच में। यहाँ पर अजीत पवार क्यों नहीं पहुंचे, इस बारे में हमने आयोजकों से पूछा तो आयोजकों ने कहा कि अजीत पवार जो है उनका पूर्व नियोजित कार्यक्रम पुणे के पिंपरी चिंचवड़ में है, इसलिए वो नहीं पहुंचे हैं। यहाँ पर आज शरद पवार अपने कार्यकर्ताओं को क्या मार्गदर्शन करेंगे बीएमसी चुनाव के मद्देनजर, ये देखना होगा। विनोद जगदाले, news 24 Mumbai.
बता दें कि पिछले दिनों उद्धव गुट के नेता संजय राउत ने यह दावा किया था कि एनसीपी नेता अजीत पवार बीजेपी में शामिल हो सकते हैं। इसी के बाद से उनके बीजेपी में जाने की अटकलें तेज हो गईं। दरअसल अजीत की अमित शाह के साथ मुलाकात की खबरें सामने आई थी, जिसके बाद राउत ने यह दावा किया था। हालांकि अजीत उनके दावों को खारिज करते हुए कह चुके हैं कि वो कहीं नहीं जा रहे, वो एनसीपी के साथ हैं और आगे भी रहेंगे।
नमस्कार, मैं हूं मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए news 24।